जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। तो मुद्दे की बात यह है, सीधे मुद्दे की बात करें तो कि भैया Sri Lanka ने आखिरकार भारत को चीन के दबाव में आकर धोखा दे ही दिया है। जिस शिप को खड़े किए जाने की बात चल रही थी Sri Lanka के पोर्ट पर, जिसके खिलाफ भारत काफ़ी ज़्यादा मुखर था और बोल रहा था कि भैया एक स्पाई शिप है और हम नहीं चाहते कि ये भारत के इतने नज़दीक अगर किसी भी पोर्ट पर खड़े हो। इसके ऊपर बात ये भी बीच में निकल कर आई थी कि भाई Sri Lanka इस बात के लिए मान गया और उसने China को बोल दिया है कि हम यहाँ पर आपको पार्क नहीं करने दे सकते। लेकिन क्या है कि ये पोर्ट निन्यानवे साल के लिए चीन को लीज पे दिया गया है। ये उसी एक पूरे मकड़जाल का हिस्सा था जिस जाल में Sri Lanka ने फंसकर अपनी इकोनॉमी की ऐसी की तैसी करा ली है। और अब ऐसे में उस पोर्ट पे इस शिप का खड़ा किया जाना वाकई में बताता है कि Sri Lanka की इकोनॉमी क्यों नीचे जाने के लिए ही थी, क्योंकि जब आप सही फैसले नहीं ले सकते हैं अपने आप को स्ट्रॉन्ग करके, तब आपको इसी प्रकार के गर्त में जाना होता है। अब जरा जान लेते हैं तफ्तीश से कि इस पूरे मामले में दरअसल हुआ क्या गया है। भारत के विरोध की वजह से Sri Lanka के हम्बनटोटा बंदरगाह नहीं आ सका चीन का स्पाई शिप। अब ना सिर्फ वहां जाएगा बल्कि पूरे छह दिन वहां डेरा भी डालेगा। Yuan Wang 5 नाम के इस शिप से भारतीय नौसेना और इसरो की जासूसी का खतरा बढ़ चुका है। चीन का यह स्पाई शिप करीब 750 किलोमीटर दूर तक आसानी से निगरानी कर सकता है। Hambantota Port से तमिलनाडु के कन्याकुमारी की दूरी करीब चार सौ इक्यावन किलोमीटर है। जासूसी के खतरे को देखते हुए भारत ने Sri Lanka से इस शिप को हम्बनटोटा में एंट्री ना देने के लिए कहा था। Sri Lanka के बंदरगाह मास्टर निर्मल पी सिल्वा का कहना है कि उन्हें 16 से 22 अगस्त तक हम्बनटोटा में जहाज को बुलाने के लिए विदेश मंत्रालय की मंजूरी मिल गई। विदेश मंत्रालय से जुड़े सूत्रों ने बताया कि सरकार ने यात्रा के लिए नए सिरे से अनुमति दी थी। ये उस समय की बात है जब Sri Lanka में लोग सरकार के खिलाफ सड़कों पर थे, जिसके बाद पूर्व राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे देश छोड़कर भाग गए थे। चीनी जासूसी शिप Yuan Wang 5 को स्पेस और सैटेलाइट ट्रैकिंग में महारत हासिल है। चीन Yuan Wang क्लास शिप के जरिए सैटेलाइट, रॉकेट और इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल यानी कि आईसीबीएम की लॉन्चिंग को ट्रैक करता है। अमेरिकी रक्षा विभाग की रिपोर्ट के मुताबिक इस शिप को पीएलए की स्ट्रेटेजिक सपोर्ट फोर्स यानी कि एसएसएफ ऑपरेट करती है। एसएसएफ थिएटर कमांड लेवल का ऑर्गेनाइजेशन है। ये पीएलए को स्पेस, साइबर, इलेक्ट्रॉनिक और इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशंस के साथ साथ साइकोलॉजिकल वारफेयर में भी मिशन में मदद करता है। इससे पहले चीन ने जब 2022 में लॉन्ग मार्च 5 भी रॉकेट लॉन्च किया था, तब ये शिप निगरानी मिशन पर निकला था। हाल ही में ये चीन के तियांगोंग अंतरिक्ष स्टेशन से पहले लैब मॉड्यूल की लॉन्चिंग की समुद्र निगरानी में भी शामिल था। सबसे पहले इस चीनी शिप के 11 अगस्त को हम्बनटोटा पर पहुंचने की उम्मीद थी। भारत ने इस स्पाई शिप को लेकर Sri Lanka के सामने विरोध दर्ज कराया था। इसके बावजूद Sri Lanka ने इसे Hambantota Port पर आने की अनुमति दे दी है। भारत इसको लेकर अलर्ट पर है। शिप के मूवमेंट पर इंडियन नेवी की कड़ी नजर भी है। Yuan Wang 5 मिलिट्री नहीं बल्कि पावरफुल ट्रैकिंग शिप है। ये शिप अपनी आवाजाही तब शुरू करता है जब सीमा या कोई अन्य देश मिसाइल टेस्ट करने के लिए जा रहा हो। ये शिप लगभग 750 किलोमीटर दूर तक आसानी से निगरानी कर सकता है। 400 क्रू वाला ये शिप पैराबोलिक ट्रैकिंग एंटीना और कई सेंसर से लैस है। Hambantota Port पर पहुंचने के बाद इस शिप की पहुंच दक्षिण भारत के प्रमुख सैन्य और परमाणु ठिकाने जैसे कि कलपक्कम, कुडनकुलम तक होने जाएगी। साथ ही केरल, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के कई पोर्ट यानी बंदरगाह चीन के रडार पर होंगे। कुछ एक्सपर्ट्स का ये भी कहना है कि चीन भारत के मुख्य नौसेना बेस और परमाणु संयंत्र की जासूसी के लिए इस जहाज को Sri Lanka भेज रहा है।
शिप में हाईडेक ईव्स ड्रॉपिंग इक्विपमेंट मतलब छिपकर सुनने वाले उपकरण भी मौजूद हैं, यानी Sri Lanka के पोर्ट पर खड़े होकर ये भारत के अंदरूनी हिस्सों तक की जानकारी जुटा सकता है। साथ ही पूर्वी तट पर स्थित भारतीय नौसैनिक अड्डे पर इस शिप की जासूसी की रेंज में होंगे। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में दावा यह भी किया जा रहा है कि चांदीपुर में इसरो का लॉन्चिंग केंद्र भी है, इससे जासूसी भी हो सकती है। इतना ही नहीं, देश की अग्नि जैसी मिसाइलों की सारी सूचना जैसे कि परफॉर्मेंस और रेंज के बारे में जानकारी चुराई जा सकती है। इकतीस जुलाई को विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने कहा था कि हमें अगस्त में इस शिप के Hambantota Port पर पहुंचने की खबर मिली। भारत सरकार देश की सिक्योरिटी और इकोनॉमिक्स इंटरेस्ट को देखते हुए हर घटनाक्रम पर नजर बनाए हुए और उनकी रक्षा के लिए सभी जरूरी कदम भी उठाएगी। चीनी जासूसी शिप Yuan Wang 5 तेरह जुलाई को Jiangyin Port से रवाना हुआ था और जल्द ही Sri Lanka के Hambantota Port पहुंचेगा। हम्बनटोटा में ये एक हफ्ते तक रहेगा। इस पोर्ट को चीन ने Sri Lanka से निन्यानवे साल के लिए लीज पर लिया है। वहीं दूसरी ओर चीन में बना पाकिस्तान का युद्धपोत पीएनएस तैमूर कोलंबो बंदरगाह पहुंच गया है। ये पश्चिमी सागर में श्रीलंकाई नौसेना के साथ संयुक्त अभ्यास करेगा। पाकिस्तान का ये युद्धपोत पंद्रह अगस्त तक कोलंबो तट पर रहेगा। दोनों देशों की ओर से कहा जा रहा है कि ये युद्धपोत आपसी सहयोग और सद्भावना बढ़ाने के लिए श्रीलंकाई नौसेना की ओर से आयोजित होने वाले कई कार्यक्रमों का हिस्सा लेगा। अब मुझे समझ में यहाँ पर यह नहीं आ रहा है कि भारत ने अगर Sri Lanka की मदद करी थी तो ये सोचकर तो कदापि नहीं करी होगी कि भारत के जो दुश्मन देश है वो उनके साथ इस तरीके से प्रैक्टिसेस में भाग लेगा। पर बात वही है ना कि ऐसे समय में ही समझ में आता है कि किस देश पे आपको भरोसा करना चाहिए और किस पे नहीं। आपका इस बारे में क्या कहना है मुझे comment करके जरूर बताएं। जय हिंद, जय भारत।